हाई गाईज वेलकम टू माई चैनल तो गाईज आज हम बना रहे हैं डोसा इडली सांबर और चटनी तो गाईज सब्जिया मैं यहाँ पर कट कर चुकी हूं तो आईए देखते हैं सांबर हम कैसे त्यार करते हैं तो गाईज सांबर के लिए यहाँ पर मैंने आधा कप मलका डाल आधा कप अरहर डाल लिया है तो मैंने इसको आधा गंटा भीगा दिया तो कि नंबर में सीटी लग गई है अब हम इसमें तड़का देंगे कि आधा कि आधा कि आधा कि आधा कि आधा कि दोसे के मसाली के लिए मैंने यहाँ पर चार बॉइल आलू ले लिए तो इनको मच्छे से मैस करेंगे कि को हम इसी तरके हो अपना अलू बालें लिए आलू हमने पहली नहीं तरलिया था तो अब आपना अपना मसाला दालेंगे कि इसी में हम जॉब डाइनियन डाल देंगे इससे बहुत अच्छा टेस्टा आता है कि इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेगा अच्छा मसाला यहां रेडी हो चुका है कि इस अच्छा पतला बनेगा उत्ता आच्छा क्रिस्पी बनेगा कि इस अच्छा इतला बनेगाँ के इस ए ही इतलर से हैं कि इस यह एी ठोस्टा आता है कि इस ओू ही इसप्छा क्ष्छा क्थ़ना इस एक मांचों र видеnes थे बनेगा अक्ण तरम एफृ चितन होया है झाल झाल फाइनली यहां हमारा सांबर इडली डोसा चट्नी तयार हो चुके हैं तो आप हम इसे सर्प करेंगे यह हमारी नारियल की चट्नी सांबर सूजी वाली इडली चेंटू चेंटू और सूजी वाला